Hello, welcome to Plus Minus Institute. तो आज से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं एनसीईआरटी एग्जाम एग्जाम्पलर बुक के सभी के सभी एमसीक्यू, ठीक है, सभी चैप्टर के एमसीक्यू मिलेंगे और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है। इस बुक से बहुत सारे एमसीक्यू cbse board exam में आते भी हैं, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं विद दिस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और इसी तरह के important questions की वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के पास ज़रूर शेयर कीजिए। चलो स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन है हमारा, if the HCF of 65 and 117 is expressible in the form 65m minus 117, then the value of m is। ठीक है, we need to find the value of m। और क्या गिवन है यहाँ पे, HCF of 65 and 117 इस फॉर्म में एक्सप्रेस किया जा सकता है। तो first we need to find the HCF, ठीक है। तो इनके कर लेते हैं हम प्राइम फैक्टराइजेशन। तो सबसे पहले करते हैं 65 के और फिर करेंगे हम 117 के, ठीक है। तो 65 किससे डिवाइड होता है, 5 से हो जाएगा। 5 से डिवाइड करेंगे यहाँ 5 वन जा 5, तो यहाँ रिमेनिंग कितना बचेगा 1, तो 5 3 जा 15 और 13 is divisible by 13 only, क्योंकि ये क्या है, एक प्राइम नंबर है। 117 3 से डिवाइड हो जाएगा, इनका ऐड करके देख सकते हैं, 7 प्लस 1 8 प्लस 1 9, तो 9 3 से डिवाइड होता है तो 117 भी 3 से डिवाइड हो जाएगा। तो इसको 3 से डिवाइड कर देंगे, 3 3 जा 9, 2 बचेगा और 3 9 जा 27, ठीक है। अगेन 3 से डिवाइड हो जाएगा, 3 1 जा 3, 3 3 जा 9 और फिर ये 13 से ही डिवाइड होगा, 13 1 जा 13, ठीक है। चलो अब इसका निकालते हैं HCF। तो 65 को लिखा हमने 5 इंटू थर्टीन और 117 का प्राइम फैक्टराइजेशन हमने किया 3 इंटू थ्री इंटू थर्टीन, ठीक है। अच्छा, अब ध्यान से देखो, यहाँ पेयर बनाते हैं। पेयर कैसे होने चाहिए, एक ऊपर और एक नीचे, है ना। तो ये हो गया 13 का पेयर, और कोई पेयर बनेगा क्या नहीं, ऐसे नहीं बनाना है ना, ऐसे बनाना है पेयर, ठीक है। तो HCF कितना हो गया, HCF means highest common factor. तो कॉमन फैक्टर कौन सा आ रहा है, एक ही आ रहा है हमारे पास 13, तो ये HCF हो गया 13, सिंपल, ठीक है। अब इस HCF को हमको इस फॉर्म में एक्सप्रेस करना है, ठीक है। Means 65m minus 117 is equal to 13, है ना। ये क्या है, HCF ही तो है, और वो इक्वल टू 13 लिखेंगे क्योंकि 13 हमारा HCF यहाँ से आया है और यहाँ पे ये गिवन है, ठीक है। तो we need to find the value of m। तो 117 ऐड में जाएगा, 65m is equal to thirteen plus 117, तो कितना हो गया ये 65 m is equal to ये कितना हो जाएगा सेवन थ्री टेन, तो ये 130 हो जाएगा। ठीक है, तो m इक्वल टू आएगा हमारा 130 डिवाइड बाई 65, और अगर हम इसको 65 से डिवाइड करेंगे तो 65 टू जा होता है 130, तो value of m is 2, तो हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी। इसी तरह के important questions की वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के पास ज़रूर शेयर कीजिए। Thank you very much, God bless you.